दोस्तों DRDO की दिवाली तो मैंने आपको बताई कितनी सारी ऑलरेडी मना चुका है और एक और पोस्ट दिवाली सेलिब्रेशन उसका बाकी है जो कि होगा 23 से 25 तारीख के बीच में। वैसे आपको आवाज़ में थोड़ा सा परिवर्तन लग रहा होगा, इसका कारण ये है कि मैंने पाकिस्तान के रक्षा बजट से ज़्यादा महंगे फटाके फूंक दिए दिवाली पर, तो उसी का सब you know समझ सकते हो ना आप। हाँ, DRDO ने तो दिवाली सेलिब्रेट कर ही ली है, तो अभी बारी है हमारी नेवी की। जी हाँ, हमारी नेवी भी चाहती है कि वो भी दिवाली सेलिब्रेट करे और वो इस बार चाइना को ध्यान में रखते हुए नहीं बल्कि पाकिस्तान को ध्यान में रखकर अपनी दिवाली सेलिब्रेट करना चाहती है। हुआ क्या है, एक और एरिया वार्निंग जारी कर दी गई है, यानी नोटाम। ये नोटाम जारी किया गया है 14 से लेकर 16 नवंबर के बीच में, समझ रहे हैं, यानी 3 दिन मिसाइल का परीक्षण होगा। अभी बताया जा रहा है कि किसी नेवल वेसल्स या फिर एयर प्लेटफॉर्म के माध्यम से कोई मिसाइल का परीक्षण कर सकती है नेवी। तो दोस्तों इसके लिए भी कई सारी संभावनाएं हैं। एक संभावना तो है कि जो हमारी ब्रह्मोस की कोस्टल बैटरीज है, मैंने अभी कुछ ही समय पहले आपको बताया था वीडियो में कि ग्रीस भी इसको लेकर एक इंक्वायरी कर चुका है भारतीय नेवी के साथ, यानी उसे भी ये परचेस करनी है, तो हो सकता है कि उसका टेस्ट हो यहाँ पर, हो सकता है, पॉसिबिलिटीज बनती है। इसके अलावा दोस्तों जो हमने हार्पून मिसाइल खरीदी ना अमेरिका से, ठीक वैसी ही एक anti ship subsonic cruise missile हमारे पास है जो कि रशियन मिसाइल है। एक्चुअली सोवियत यूनियन के ज़माने से वो लोग बना रहे हैं। तो कुछ लोगों का कहना है कि उसका परीक्षण भी हो सकता है। मैं आपको बता दूं कि ये जो KH-35 missile है, इसकी स्पीड सबसोनिक है, यानी निर्भय के आसपास है, 0.9 मैक के लगभग। इसका इस्तेमाल कई सारे नेवल वेसल्स में किया जाता है। एयर प्लेटफॉर्म की बात करें तो ये मिग 29 से आप फायर कर सकते हैं। इसी के साथ साथ I N S Delhi है जो कि एक डिस्ट्रॉयर है, पहला भारतीय स्वदेशी डिस्ट्रॉयर है। इसके बाद में I N S Brahmaputra जो कि एक फ्रिगेट है, इसके बाद में प्रलय है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस तरह से कुल 4-5 वेसल्स हैं नेवल वेसल्स, उनसे आप बड़ी आसानी से इन्हें फायर कर सकते हैं। तो हो सकता है कि इसका कोई परीक्षण कर लिया जाए नेवी की तरफ से, तो कुछ भी संभावनाएं हो सकती है, ये तो उसी दिन पता चलेगा, क्योंकि आप जानते हैं कि इंडिया में कभी भी टेस्ट करने से पहले मिसाइल का अनाउंसमेंट नहीं किया जाता, वो सिर्फ टेस्ट हो जाता है, पास हो चाहे फेल हो, उसके बाद ही डिक्लेयर किया जाता है। तो खैर अभी तक तो संभावनाएं हैं, लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान को ध्यान में रखकर इस मिसाइल का परीक्षण किया जाएगा। जो भी मिसाइल हो, पाकिस्तान के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ सकता है। बाकी इस मुद्दे पर जो भी आपका मानना है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।